अजमेर के किशनगंज थाने में फेसबुक पर फर्जी आईडी बनाकर युवक से ठगी करने का मामला सामने आया है। ठगों ने पीड़ित युवक के दोस्त की फर्जी आईडी बनाई और परिवार के सदस्य के बीमार होने का झांसा देकर पांच लाख पचहत्तर हजार रुपए की ठगी कर ली। पीड़ित की ओर से किशनगंज थाने में इसकी शिकायत दी गई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। किशनगंज थाना पुलिस के अनुसार पंचशील नगर के बी ब्लॉक निवासी विवेक राज सेठी की ओर से थाने पर शिकायत दी गई है। शिकायत में पीड़ित युवक ने बताया कि उसके दोस्त अनिकेत गोयल की फेसबुक पर फेक आईडी बनाकर ठगों के द्वारा उसे मैसेज किया गया था। ठगों ने उसकी फेक आईडी से परिवार के सदस्य के बीमार होने की जानकारी दी और उनसे पैसों की डिमांड की गई। पीड़ित युवक ने झांसे में आकर मैसेज पर ठगों से अकाउंट डिटेल्स ली। बाद में अपने विदेश में संचालित दो अकाउंट और भारत में संचालित एक अकाउंट से करीब पांच लाख पचहत्तर हजार ठगों के अकाउंट से ट्रांसफर कर दिए। पीड़ित ने पुलिस को बताया कि 21 दिसंबर 2023 को ठगों ने वापस उससे पैसे मांगे तो उसे शक हुआ। इसके बाद उसने अपने दोस्त को इसके नंबर पर कॉल किया तो उसने पैसे मांगने से इनकार किया। इसके बाद उसे पता चला कि किसी ने उसके दोस्त की फर्जी आईडी बनाकर उसके साथ ठगी की वारदात को अंजाम दिया है। पीड़ित ने किशनगंज थाने में इसकी शिकायत दी है। पुलिस इस मामले की जांच में जुटी है।
बाईस बारह दो हज़ार तेईस को श्री विवेक राज सेठी पुत्र श्री राजेंद्र कुमार सेठी उम्र छत्तीस साल निवासी बी ब्लॉक तीन सौ सतहत्तर पंचशील नगर अजमेर ने उपस्थित थाना होकर बताया कि दिनांक नौ बारह तेईस से दिनांक इक्कीस बारह तेईस तक मेरे दोस्त अनिकेत गोयल की फेसबुक पर फेक आईडी बनाकर मेरे को बताया कि मेरी मेरी माँ बीमार है और मेरे को पैसों की ज़रूरत है। तो उस पर उसने तीन किस्तों में पैसे जमा कराए। कुल पैसे पाँच लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ चौरानवे रुपये जमा करा दिए। फिर उसको पता चला कि दोस्त से WhatsApp पे इक्कीस तारीख को बात की तो उसको पता चला कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया है,
विवेक सिंह कौन है और क्या करता है?
जिस पर मुकदमा नंबर आठ सौ पाँच ओब्लिक तेईस धारा चार सौ बीस आईपीसी में दर्ज कर अनुसंधान जारी है।
बेटा कहाँ का रहने वाला है?
ये रहने वाला पंचशील का है और वो फर्जी है जो उनका अता पता नहीं भी अनुसंधान से मालूम दोस्त बनकर।
वो दोस्त बनकर बात की होगी। आपका परिचय।
तेजाराम एएसआई पुलिस थाना किशनगंज।